आई फ्लाई की classes ज्वाइन करने के लिए व्हाट्सअप कीजिए nine zero one three nine zero two nine eight one. अगर ये वीडियो पसंद आएगा तो भाई लाइक करना है और साथ में शेयर भी कीजिए अपने दोस्तों के साथ। इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियोस के लिए। और फिलहाल तो I C M R J R F two thousand nineteen के नोटिफिकेशन के बारे में थोड़ा सा ज्ञान बटोरिए। नोटिफिकेशन आ चुका है इसका। Indian Council of Medical Research ये भी अपना एक जूनियर रिसर्च फेलोशिप का एग्जाम कंडक्ट करता है जो साल में केवल एक ही बार होता है। अब क्योंकि ये मेडिकल लाइन का है और हमारे पुराने दर्द भी हैं कुछ मेडिकल लाइन को लेकर के, जब हम लोग मेडिकल के एग्ज़ाम क्लियर नहीं कर पाए, तो इस रास्ते से भी हम लोग मेडिकल लाइन में एंटर कर सकते हैं। ये Ph.D करने के लिए ही है, आप Ph.D ज्वाइन कर सकते हैं इस एग्ज़ाम को क्वालिफाई करने के बाद। कुछ बातें इसके बारे में खास। Date of filling of online application forms, ये तेईस चार दो हज़ार उन्नीस से स्टार्ट हो जाएगा और इसकी लास्ट डेट है twenty seven five two thousand nineteen. यहाँ मैं वार्न कर दूं कि इस एग्ज़ाम के फॉर्म को रूटीन फॉर्म्स की तरह लेके मत चलना। आमतौर पे इसमें गलतियां बड़ी भारी पड़ती हैं। अगर फॉर्म आपने ढंग से फिलअप नहीं किया तो फॉर्म कैंसिल हो जाते हैं। यहाँ तक कि अगर फोटो भी ढंग से नहीं है तब भी फॉर्म कैंसिल हो सकता है। लास्ट डेट सत्ताईस पाँच है तो सत्ताईस पाँच को फोकस कीजिएगा। जनरली इन एग्जाम्स की लास्ट डेट बढ़ती नहीं है, बढ़ जाएगी तो तुम्हारा फायदा है। दूसरी जो खास बात इस एग्जाम के बारे में कि एजुकेशन क्वालिफिकेशन के रूप में आप M.Sc या फिर एम ए या फिर इसके इक्विवेलेंट डिग्री, लेकिन पचपन परसेंट मार्क्स होने चाहिए जनरल और ओ बी सी के लिए, तो पचास परसेंट एस सी एस टी और फिजिकली हैंडीकैप्ड के लिए। एज लिमिट अट्ठाईस साल की है, जहां पे relaxation as per the government norms available है। इस एग्जाम को फिल करने के लिए हमारे पास एक लिंक भी है। इस लिंक पर अगर हम क्लिक करेंगे तो हम पहुंच जाएंगे P G I M E R की वेबसाइट के ऊपर और यहीं से हम लोग इस फॉर्म को फिल करना सीखेंगे, जो अभी हम थोड़ी देर में सीखने वाले हैं। यहाँ फीस हमें पे करनी पड़ेगी थाउजेंड रुपीज़ फॉर जनरल और ओ बी सी कैंडिडेट्स, और आठ सौ रुपये हमें पे करना पड़ेगा अगर हम दूसरी कैटेगरी को बिलोंग करते हैं तो। इस एग्ज़ाम में टोटल एक सौ पचास फेलोशिप हैं जो दाव पर लगी हुई हैं, जिनमें से एक सौ बीस फेलोशिप ये बायोमेडिकल साइंसेज, जो कि खास तौर से लाइफ साइंस को ध्यान में रख करके बनाया गया है, उनके लिए है। इसमें microbiology, physiology, molecular biology, genetics, human biology, biotechnology, biochemistry, bioinformatics, biophysics, immunology, pharmacology, nursing, zoology, botany, ये ध्यान देने वाली बात है, zoology botany वाले भी कर सकते हैं, और एनवायरमेंटल साइंस। इसके अलावा वेटरनरी मेडिसिन। इसमें एग्रीकल्चर एक्सटेंशन या फिर सोइल साइंस वगैरह नहीं आती।
थर्टी फेलोशिप उनके लिए भी हैं जो सोशल साइंस के बैकग्राउंड के साथ में, जैसे कि साइकोलॉजी या sociology, home science, statistic, anthropology या फिर सोशल वर्क्स, पब्लिक हेल्थ या फिर हेल्थ इकोनॉमिक्स जैसे सब्जेक्ट के साथ जिन्होंने M.Sc की हुई है या कोई भी मास्टर्स की डिग्री। जब आप लिंक पर जाते हैं तो वेबसाइट खुलती है Post Graduate Institute of Medical Education and Research Chandigarh की, जो कि इस एग्जाम को कंडक्ट भी कर रहा है। अब यहाँ पर एक तरफ तो है नोटिस के लिए, जिसके बारे में हम डिस्कस कर भी चुके हैं, आप इसको भी डाउनलोड कर सकते हो, और साथ में एक लिंक और भी है जहां आप अप्लाई करने के लिए क्लिक कर सकते हो। अगर क्लिक here to apply पर क्लिक करोगे तो फिर एक नेक्स्ट पेज निकल करके आएगा, जिस पेज पर ये डिटेल्स अवेलेबल है। ये वाली कहानी उन लोगों के लिए है जो फॉर्म भरना शुरू कर चुके हैं। तो जिन्होंने फॉर्म फिलअप नहीं किया है उनके लिए अप्लाई now का ऑप्शन है। इसके अलावा I C M R J R F की ब्राउशर भी देख सकते हो आप, पूरी इन्फॉर्मेशन दी हुई है उसके अंदर, जिसमें से कुछ इन्फॉर्मेशन हम अभी देखेंगे भी, और एग्जाम से संबंधित जो इंपॉर्टेंट डेट्स हैं वो यहाँ दी हुई हैं। अप्लाई Online के जो स्टेप्स हैं, सबसे पहले आप अप्लाई फॉर Online रजिस्ट्रेशन करोगे, मतलब ये वाला स्टेप। फिर आप अपने पर्सनल इन्फॉर्मेशन फिल करोगे, एजुकेशन इन्फॉर्मेशन फिल करोगे, फिर आप अपलोड करोगे स्कैन किए हुए फोटो और सिग्नेचर, आप एग्जामिनेशन की फ़ी पे करोगे और फिर आप डाउनलोड कंफर्मेशन पेज पर जाओगे, जहां आप अपनी एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हो और अपने रेफरेंस के लिए प्रिंट निकाल के रख सकते हो फोटो लगा करके। आमतौर पे एग्जाम वाले दिन लेके जाओगे तो अच्छा रहता है, ये भेजना कहीं नहीं होता, केवल हमारे रेफरेंस के लिए है। आपने जो यहाँ सबमिट कर दिया वो उनके पास पहुंच गया। तो जब हम लोग क्लिक करते हैं अप्लाई now page पर, तो हमारे पास ये पेज खुलेगा जहाँ पे सब तरह की कंडीशन दे रखी है। कंडीशन पढ़ने के बाद में अप्लाई now पे क्लिक कीजिए और फिर एक नया पन्ना निकल के आएगा जो आपसे आपकी इन्फॉर्मेशन मांगेगा, और हो गया आपका फॉर्म फिलअप करना शुरू। Stream, father's name, examination centre, mother name वगैरह सब फिल करके आप आगे बढ़िए और साथ में आपको अपना यूज़र नेम और पासवर्ड भी बनाने को मिलेगा। जहां तक इंपॉर्टेंट डेट्स की बात है तो एप्लीकेशन शुरू हो चुकी है तेईस अप्रैल से, सत्ताईस मई लास्ट डेट है। और इंडीड अगर आप अपनी फ़ीस पे कर रहे हो तो वो भी सत्ताईस मई ही लास्ट डेट है और एग्ज़ाम की तारीख है इक्कीस जुलाई दो हज़ार उन्नीस। एग्ज़ाम बहुत दूर नहीं है, लेकिन इस एग्ज़ाम की तैयारी भी इस कम टाइम में कर सकते हैं। चलिए कुछ बात समझते हैं इन्फॉर्मेशन ब्राउचर में से कि क्या क्या इन्फॉर्मेशन हमारे काम की है जो हमें ध्यान रखना चाहिए। आमतौर पर यह साल में एक ही बार होने वाला एग्ज़ाम है, सेकंड या third Sunday of July each year. तो I hope जो ट्वेंटी फर्स्ट जुलाई है वो भी आपका थर्ड संडे ही होगा इस बार।
Sunday July twenty one two thousand nineteen. Then ये जो फेलोशिप है ये Ph.D में एडमिशन लेने के लिए हैं। कुल मिला के एक सौ पचास फेलोशिप, जिनमें से एक सौ बीस फेलोशिप तो इन फील्ड्स में से हैं जो हम लोग लाइफ साइंस के अंदर कैटेगराइज करते हैं, जिसमें zoology botany भी आ गया, और उसके अलावा थर्टी फेलोशिप वो भी हैं जो दूसरी सोशल साइंसेस को लेकर के हैं। इसके अलावा another hundred candidates would be selected for consideration for the position of J R F under various research schemes of I C M R. मतलब अगर आप इन एक सौ पचास फेलोशिप में जगह नहीं बना पाए तो भी आपके पास चांस है कि आप शायद इन सौ में जगह बना जाओ। अगर आपने इन सौ में जगह बना ली है तो आपके पास लेटर आएगा कि भाई आपने एग्जाम क्वालिफाई कर लिया है, फेलोशिप नहीं मिलेगी, लेकिन जब भी कभी इंटरव्यू होंगे आई सी एम आर के तो कुछ लेटर आपके पास भी आएंगे कि भाई ज्वाइन करना चाहो तो ज्वाइन कर लो, और वो फेलोशिप प्रोवाइड करते हैं और तुम्हें प्रेफरेंस मिलती है उस काम को करने के लिए। किसी भी तरीके से आप एंटर करो फेलोशिप में, अल्टीमेटली आपको Ph.D में एडमिशन लेना जरूरी है। ये Ph.D ही है जो आपके काम आने वाली है। इस फेलोशिप की वैलिडिटी दो साल के आसपास की है, तो मतलब दो साल के अंदर ही आपको अपना प्लेसमेंट कराना पड़ेगा। उसके बाद ये केवल एक कागज का टुकड़ा रह जाने वाला है। सक्सेसफुल कैंडिडेट्स जिन्होंने एग्जाम क्वालिफाई कर लिया उनको फर्स्ट वीक ऑफ सितंबर में नोटिफिकेशन आएगा और इसकी लिस्ट आई सी एम आर की वेबसाइट पर भी होगी, जहां आप चेक कर सकते हो कि आपने एग्जाम क्वालिफाई किया है या नहीं। इसके अलावा जो सिलेबस है, सिलेबस सबसे ट्रिकी पार्ट है आई सी एम आर के लिए। हालांकि ये कहते हैं कि as prescribed by U G C, but I don't know कि ये कौन से U G C की बात कर रहे हैं, क्योंकि जनरली जो इनके क्वेश्चन आते हैं वो बड़े घुमावदार आते हैं, कम से कम सेक्शन ए में। जब हम स्कीम ऑफ टेस्ट की बात करते हैं तो पहला जो पार्ट है वो है एप्टीट्यूड सेक्शन, सेक्शन ए। इसमें पचास क्वेश्चन मिलने वाले हैं। इन पचास क्वेश्चनों में scientific phenomena in everyday life, चाहे वो फिजिक्स की बात करें चाहे केमिस्ट्री की बात करें, जनरल नॉलेज इन साइंसेज, इसके अलावा कॉमन स्टैटिस्टिक्स, स्टैटिस्टिक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है आई सी एम आर के अंदर, पार्ट ए में भी और पार्ट बी में भी। All these question would be compulsory, कोई चॉइस नहीं है, पचास के पचास ही करने पड़ेंगे। हर क्वेश्चन का एक मार्क मिलने वाला है। अब सब्जेक्ट स्पेसिफिक जो पार्ट आने वाला है सेक्शन बी और सी, इनमें से बी है जो लाइफ साइंस वालों को करना है और सी है जो सोशल साइंस को करना है। टोटल कुल मिलाकर के यहाँ पर आपको हंड्रेड क्वेश्चन मिलेंगे। इन हंड्रेड में से केवल सेवेंटी फाइव क्वेश्चन आपको बेस्ट पिक करने हैं जो लगता है जहां गलती के चांस ना हो। हर क्वेश्चन का एक नंबर है और नेगेटिव मार्किंग है वन बाय फोर की। नेगेटिव मार्किंग बहुत बड़ी नहीं है, बट फिर भी नेगेटिव नुकसान तो करती है, बट ये वन फोर्थ की नेगेटिव मार्किंग आपको रिस्क लेने के लिए प्रमोट भी करती है।
अब इस एग्ज़ाम को क्वालिफाई करने के लिए ये NET की तरह नहीं है कि पच्चीस परसेंट नंबर ले आए तो आप पास हो जाओगे किसी कैटेगरी में आकर के। यहाँ पर पचपन परसेंट बहुत ज़रूरी है सेक्शन ए और बी दोनों मिलाकर के, या फिर सी में, जनरल कैटेगरी और ओ बी सी के लिए, और पचास परसेंट एस सी एस टी और फिजिकल हैंडीकैप के लिए। देखिए, इस एग्ज़ाम में बेशक केवल एक सौ बीस सीट हैं हमारे लिए, लेकिन इस एक सौ बीस सीट के लिए कंपटीशन आसान नहीं है। बहुत लोग नहीं देते, लेकिन फिर भी इतने लोग देते हैं कि कंपटीशन काफ़ी टफ बन जाता है। और ख़ास तौर से ये जो इन्होंने एक बैरियर बना रखा है कि कम से कम इतने परसेंट नंबर लाने ज़रूरी हैं। अगर आपके नंबर इससे कम आए तो सिलेक्शन नहीं होने वाला। ये कह लो कि अगर पूरे लॉट में से एक भी बच्चा पचपन परसेंट नंबर लेके नहीं आया तो कोई भी क्वालिफाई नहीं करेगा। ये ऐसा नहीं है कि जो टॉप एक सौ बीस है उनको पक्का मिल ही जाना है। Test will be held in the following streams. Aptitude test जो सबके लिए कॉमन है, इसके अलावा लाइफ साइंस जो सेक्शन बी का पार्ट है, और तीसरा है सोशल साइंसेज। लाइफ साइंस के अंदर जो क्वेश्चन आएंगे ये microbiology, physiology, molecular biology, genetics, human biology, biotechnology, biochemistry, bioinformatics, biophysics, immunology और pharmacology, nursing, zoology, botany, environmental science और वेटरनरी साइंस, इन सब में से कुछ ना कुछ क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। आमतौर पे ऐसा नहीं होता आई सी एम आर में कि किसी एक के बारे में ज़्यादा बात करें और बाकी के बारे में कम, सबको पूरा लेना चाहते हैं। अगर आप सोशल साइंस के पास जा रहे हो तो आपको psychology, sociology, anthropology, social work, home science, statistic, हालांकि यहाँ इन्होंने मेंशन कर रखा है बट स्टैट दोनों में आएगा, लाइफ साइंस के अंदर भी स्टैट आता है, public health and health economics. तो ये वो टॉपिक्स हैं जो आपके क्लियर होने चाहिए और आपको पता होना चाहिए कि एग्जाम कहाँ से आता है। इसके पुराने क्वेश्चन Paper नहीं मिल पाते, ये एक बड़ा ड्रॉबैक है। और इसके अलावा जो सिलेबस है वो वेल डिफाइंड नहीं है, तो तैयारी करते हुए ये एक बड़ा इशू रहता है कि हम तैयारी कैसे करें। आंसर कीज एग्जाम होने के तीन दिन के अंदर इसकी की आ जाएगी। अगर आपको ऑब्जेक्शन है कि कहीं कुछ गड़बड़ है तो भाई इन साहब को आप मेल लिख करके बता सकते हो कि ये गड़बड़ है, और अगर उन्हें ठीक लगा तो वो उसे एक्सेप्ट कर लेंगे और फिर बाद में जो एडिटेड आंसर की है, फाइनल आंसर की, वो पब्लिश कर दी जाएगी। एक बार फाइनल आंसर की आ गई तो उसके बाद फिर कुछ भी जिक्र माजरा नहीं होता, जो आंसर की आ गई फाइनल है। इसलिए आंसर की आने के अड़तालीस घंटे के अंदर ही आपको अपने ऑब्जेक्शंस रजिस्टर कराने होते हैं। आंसर की फाइनल होने के बाद आपका रिजल्ट आता है और फिर रिजल्ट को आप यूज़ कर सकते हो। फॉर्म फिल करते हुए सारी बातें इंपॉर्टेंट हैं, बट जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ मुझे समझ में आती है एज कंपेयर टू बाकी एग्जाम्स के, यहाँ फोटो का अपना क्राइटेरिया है। इस फोटो को एग्जैक्टली जो आप अपना फोटो अपलोड करोगे वो इसी फॉर्मेट में होना चाहिए, उसके नीचे नाम और डेट जरूर होनी चाहिए। अगर कुछ भी आपने मिस कर दिया तो आपकी एप्लीकेशन कैंसिल हो जाएगी और हो सकता है आप एग्जाम ना दे पाओ। इसलिए इस एग्जाम के फॉर्म को फिल करते हुए जरा सा भी गुंजाइश मत लेना। फिर उसके बाद अपना दो प्रिंट आउट निकाल सकते हो, उन पर अपना फोटो चिपका सकते हो जो आपने Online अपने एप्लीकेशन में लगाया था, और अपने पास रख सकते हो। ये प्रिंट आउट आपको कहीं नहीं भेजने, ये केवल आपके अपने फायदे के लिए हैं, अपने पास रखो। एग्जाम वाले दिन भी साथ लेके जाओ, अगर वो अलाउ करते हैं तो ठीक है, क्योंकि कहीं अगर कुछ प्रॉब्लम हो गई तो ये फॉर्म आपकी हेल्प करेगा। कई बार हम लोग Online फॉर्म फिलअप करते हैं, फिर भूल जाते हैं डिटेल्स। इसके अलावा आपके इन्फॉर्मेशन वाउचर के अंदर ही आपको ये कोड्स भी मिलेंगे कि आप कौन से सब्जेक्ट के लिए, कौन से सिटी के लिए क्या कोड फिल करना चाहिए। एक बार आपने एग्जाम फिल कर दिया, फॉर्म फिल कर दिया, तो फिर आप एग्जाम की तैयारी करोगे और एग्जाम क्वालिफाई कर गए तो जो फेलोशिप है, फेलोशिप है thirty one thousand rupees per month की जब आप JRF के रूप में हो। इसके अलावा बीस हज़ार रुपये पर एनम भी मिलते हैं। और अगर आपने दो साल JRF के कंप्लीट कर लिए तो फिर एस आर एफ के रूप में आपको thirty five thousand rupees per month आपको मिलेंगे। लेकिन JRF एस आर एफ मिला के पाँच साल से ऊपर ये टेन्योर नहीं जाना चाहिए, यानी कि ये फेलोशिप आपके पास पाँच साल तक के लिए है। और शर्त यह भी है कि आपको Ph.D. में रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा। और इन्फॉर्मेशन पाने के लिए आप division of H R D, Indian Council of Medical Research I C M R, जो कि एम्स के जस्ट पास में है, आप वहां भी जाकर के बात कर सकते हो और वो भी आपको इन्फॉर्म कर सकते हैं। अब क्योंकि टाइम बहुत कम है और इस टाइम में एक्यूरेट तैयारी होनी चाहिए, खासतौर से उस एग्जाम के जिस एग्जाम के बारे में ज़्यादा आइडिया है भी नहीं, तो आई फ्लाई के साथ आई सी एम आर के Crash Course की आप तैयारी कर सकते हो। ये Crash Course अट्ठाईस अप्रैल से स्टार्ट हो जाएगा। इस कोर्स के अंदर आपको मिलेंगे सेलेक्टेड टॉपिक्स के शॉर्ट लेक्चर्स, लगभग पचहत्तर लेक्चर्स के आसपास, और आई सी एम आर की तरह के टेस्ट, अप्रोक्सीमेटली टेन टेस्ट और उनके वीडियो सॉल्यूशन।
क्योंकि ये Crash Course है, यहाँ हम इस कम टाइम में ये एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि हम सब कुछ पढ़ लेंगे, लेकिन हम कोशिश करेंगे कि अपने फोकस को एग्जाम के आसपास रखें ताकि एग्जाम में आने वाले क्वेश्चन हमें अपने ही दिखाई दें। चलिए फिर देर मत कीजिए, फॉर्म फिल करना शुरू कीजिए और तैयारी में लग जाइए। All the best. अब जैसे आई सी एम आर के एग्जाम के लिए टाइम कम है तो C S I R NET के लिए तो और भी कम टाइम है ना, और C S I R के लिए भी आई फ्लाई के पास एक शॉर्ट Crash Course अवेलेबल है।
अब तैयारी के लिए ये टाइम काफ़ी है या फिर ये कम है, बहुत लोग हैं जो इस बात पे डिस्कशन करते रहते हैं और कुछ ऐसे भी होते हैं जो डिस्कशन के बजाय करने पे यकीन करते हैं। भाई गेम ऑफ थ्रोन की तो एक लाइन याद होगी ना, गेम ऑफ थ्रोन में केवल दो बातें होती हैं, या तो तुम जीतते हो या तुम मारे जाते हो। हाँ, एग्जाम्स परेशान करते हैं हमें, दुखी भी करते हैं, रिजल्ट खास तौर से अगर वो ना आए जो हम चाहते हैं। बट यहाँ पे डेथ का तो इशू नहीं होता, मरता तो है कुछ, लेकिन वो टाइम है।
छह महीने खराब हो जाते हैं, एक साल खराब हो जाता है, सिर्फ हमारे आलस या फिर हमारी कम तैयारी की वजह से। हर एग्जाम एक बड़े हर्डल की तरह है, लेकिन फिर जब एग्जाम की तैयारी करने के लिए टाइम कम बचा होता है तब बहुत लोगों के लिए ये टाइम भी काफी है, क्योंकि जब जागो तब सवेरा। और बहुत लोग ऐसा कहते हैं कि भाई अब तो दो महीने रह गए हैं, अब क्या करेंगे, अब कुछ पॉसिबल नहीं है, और वो घुटने टिका देते हैं। याद रखिएगा कि जीतते वही हैं जो ट्राई करते हैं। जीतने वाले कभी बहाने नहीं बनाते, जो बहाने बनाते हैं वो बनाते ही रह जाते हैं। आई फ्लाई भी उन लोगों के लिए जो लेट हो चुके हैं एक क्रैश कोर्स लेके आया है। ये क्रैश कोर्स अपने आप में काफी सॉलिड तरीका है इस एग्जाम को कम टाइम में तैयारी करने का। हाँ, इस कोर्स में हम लोग ऐसा नहीं कर सकते कि हम सब कुछ कर डालें, सारा सिलेबस पूरा कर लें, जो पढ़ाई हम दो साल में करते हैं उतनी पढ़ाई हम लोग दो महीने में कर लें, यह पॉसिबल नहीं है। लेकिन कुछ टॉपिक तो ऐसे हैं ना जो एग्जाम में बड़े सॉलिड हैं, और उस टॉपिक में भी कहां तक पढ़ना ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। भाई पढ़ते तो सब हैं, एक ही टॉपिक सब पढ़ के गए, बट कुछ क्वेश्चन को कर पाए और कुछ क्वेश्चन नहीं कर पाए। इंडियन में अगर लाइन को चेंज कर दूं, कुछ लोग क्वेश्चन को सही कर पाए और ज्यादातर लोग क्वेश्चन है तो कर ही नहीं पाए या गलत करके आए। पास तो कम ही होते हैं ना। तो भाई यानी कि हर टॉपिक में कहीं कोई पॉइंट है। इसीलिए इस कोर्स के अंदर अप्रोक्सीमेटली साठ इंपॉर्टेंट शॉर्ट लेक्चर है। ये शॉर्ट लेक्चर्स के अंदर केवल उतनी बात है जितनी एग्जाम के लिए जरूरी है। टॉपिक में से केवल वही बात हम लोग कर रहे हैं जो एग्जाम में आने की गुंजाइश सबसे ज्यादा है। ये लेक्चर रूटीन लेक्चर की तरह नहीं है जहां पे हम लोग हर एंगल को हर पॉइंट ऑफ व्यू से देखना चाहते हैं चीजों को। ये क्रैश कोर्स है। इन साठ लेक्चर के थ्रू हम लोग अपनी जानकारी को इतना बढ़ाएंगे इतना बढ़ाएंगे कि हम अपनी चॉइस पूरी कर सकें, वही चॉइस जिसकी वजह से हम अपने एग्जाम में सौ परसेंट नंबर भी ला सकते हैं। इसके अलावा हम लोग पांच मॉक एग्जाम भी करेंगे, जिनमें से चार एग्जाम हम लोग Online करेंगे और एनालिसिस करेंगे कि हम क्या गलती करते हैं, और फिर एक रियल लाइफ सिनेरियो का इस्तेमाल करके हम लोग एक लास्ट मॉक भी देंगे। हम समझेंगे कि Paper को सॉल्व कैसे करना है, हम समझेंगे कि चॉइस कैसे बनाते हैं, किस क्वेश्चन को करना चाहिए, किसको छोड़ना चाहिए। मतलब ये कह लीजिए कि इन दो महीने में हम लोग जहां एक तरफ ज्ञान बढ़ाएंगे तो वहां उस ज्ञान को इस्तेमाल करने के रास्ते भी सीखेंगे। हम समझेंगे कि Paper वाले दिन हमारी परफॉर्मेंस कैसी होनी चाहिए। ये कोर्स फिफ्टींथ अप्रैल से स्टार्ट है और इसका ड्यूरेशन जून के एग्जाम तक का है। ये जो जून आ रहा है अभी दो महीने बाद। classes ज्वाइन करने के लिए आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हो nine zero one three nine zero two nine eight one, या मुझे मेल लिख सकते हो sapling edutech at the rate Gmail dot com पर।
ये कोर्स बाकी सारे कोर्सेज की तरह Online है, आप अपने घर बैठे कर सकते हो, कहीं जाना नहीं है, कहीं आना नहीं है। आपको हर रोज इस पर्टिकुलर कोर्स को करने के लिए अराउंड तीन से पांच घंटे कम से कम चाहिए। अगर आप ज्यादा घंटे देते हो तो ये आपके लिए बढ़िया ही है। अगर आप हर रोज के छह घंटे निकाल सकते हो इस एग्जाम को पढ़ने के लिए नेक्स्ट दो महीने के लिए, वो भी फर्क कर सकता है। फिर इसके अलावा आपको टाइम निकालना होता है एग्जाम देने के लिए और एग्जाम के सॉल्यूशन देखने के लिए। जो मॉक एग्जाम के सॉल्यूशंस हैं वे भी तो वीडियो सॉल्यूशन है ना, अच्छे खासे एलोबरेट, जहां हम लोग ये भी समझते हैं कि उनके आंसर क्या हैं और क्यों हैं और क्या वर्ड वो था जो हमें देखना चाहिए था। ये हाई क्वालिटी लेक्चर आप अपने घर बैठे अपने टाइम के अकॉर्डिंग देख सकते हो। आई फ्लाई की classes ज्वाइन करने के लिए और अधिक जानकारी पाने के लिए व्हाट्सएप कीजिए nine zero one three nine zero two nine eight one. अगर ये वीडियो पसंद आया है तो शेयर कीजिए अपने उन तमाम दोस्तों के साथ जो समझते हैं कि दो महीने कम है। भाई जिनमें दम है ना, उनके लिए दो महीने कम नहीं होते। दो महीने का भी बेस्ट यूटिलाइजेशन वो निकाल सकते हैं। और वैसे भी जो ट्राई करना छोड़ देते हैं वो तो पहले ही हार गए ना, जो लड़ते हैं उन्हीं के चांस है जीतने के। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब ना कर रखा हो तो कर लो। चलो फिलहाल तो मजे करो, बाय बाय।